साथियों आज हम वर्तमान यूग में लेबर लॉज की स्रीज के तहत बात करेंगे न्यू वेज कोड एंड यूर टेक होम पे अभी भारत सरकार ने वर्ष 2019 और वर्ष 2020 में जर्व पास कि हैं इन में केंद्र शरकार में अपने रूल्स बना कर में पबिलिश कर दिये हैं और इनको प्रेजडिेंट उफ इंडिया से भी पास या स्टेट गोष्ऐर न Henri रूल से अपने अनीयम बना रही हैं अभी शिक्र ही इनकर पालन होने वाला है इनकी डेट है एक अप्रेल तोंकि हमारा नया फाइनेंशियल इयर एक अप्रेल से इस्टार्ट होने वाला है इसमें ध्यांदेने योग के बात यह है कि अब हमारी बेसिक सेलरी टोटल सीटी सी की 50% हो जाएगी इससे क्या होगा कि हमारी जो टेक होम पे है वो घट सकती है यदि हम हायर इनकंग सेलरी ग्रूप में आते हैं और यदि लोर में तो कोई फर्क पढ़ सकता है नहीं भी पढ़ सकता है और हमारे रिटारियल बेनिफिट्स प्रॉप्डेंट फंड एम्प्लॉईज पेंशन और ग्रेचुटी की अमांट पढ़ सकती है इनके इंप्लिमेंटेशन हो जाने से जो वेज की नई डेफिनिशन है जिसमें बेसिक डियर्नेस अलाउंस और सभी अधर अलाउंसेज जिन में कुछ एक्स्कुलूड कर दी गया है जैसे हाउस रेंट अलाउंस, इस्टेटरी बोनस, ओवर टाइम अलाउंस, कन्वेंस और कमिशन्स इसका मैंने कुछ उधरन दिया है जो इंक्लूजन्स है वो है बेसिक पे डियर्नेस अलाउंस, रेटेनिंग अलाउंस और जो इस्पेडिफ कंवेंस अलाउंस, संपेड देफर इस्पेशल वर्क एक्सेंस, हाउस रेंट अलाउंस, रेमुनेरेशन पेबल अंडर सेटलमेंट, ओवर टाइम अलाउंस, ग्रैचुटी और रिट्रेंच्मेंट कंपेंशेशन्स, इससे क्या बद लेगा, नमबर वन आपकी बेसिक और मिलकर आपकी टोटल CTC की 50% हो जाएंगे, नमबर दो आपका प्रॉटेंट फंड कंट्रिबूशन और फेम्ली फंड का कंट्रिबूशन और ग्रैचुटी की कंट्रिबूशन जो आपकी सेलरी से CTC का हिस्सा है वह बढ़ जाएंगे, क्योंकि ये तीनों चीज सोचल सेक्य में आती है, मैंने एक इसका उधारन भी दिया है, ओल्ड में यदि आपकी बेसिक सेलरी पोटल CTC का 25% थी, और आपने 10 साल काम किया, तो आपकी एक्रूट ग्रैचुटी 25 रुपे पर 144 रुपे 23 पैसे बनती थी, और अब नए रून से, क्योंकि आपकी बेसिक 50% हो हो जाएगी, तो वह बेसिक सेलरी 50 रुपे हो जाएगी, और तर्म्स अफ एम्प्लोइमेंट 10 साल का 10 साल रहेगा, आपकी एक्रूट ग्रैचुटी अमाउंट दो सो अठासी रुपे चालीस पैसे, इसका मतलब आपकी परसेंटेज इंक्रीज इन एक्रूट ग्रैचुटी 100% हो जाएगा, जो आपकी CTC सही कटना है, इससे पूरी-पूरी संभावना है कि आपकी टेक होम सेलरी या टेक होम पे कम हो जाएगी, इसका इंपक्ट क्या प पल जाएगा तो, the impact is expected to be the higher in lower salary brackets than the mid and high salary brackets, इसका जो प्रभाव पड़ेगा, वह तीनों ब्रावकेट पड़ेगा, लेकिन जिनकी salary lower income bracket माती है, उन पर ज्यादा पड़ेगा, क्योंकि उनकी salary per income tax का slab अब बढ़ सकता है, वाई government wants it, भारत सरकार ऐसा क्यों चाहती है, उसके पीछे भारत सरकार की दो मनशाह है, जिनको वह है प्रति एक प्लेटफ़र्म पा कहती है, नमबर वन, एक तो, social security और social insurance जो अपने कर्मचारियों का है, उन्हें बढ़ाना चाहती है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो organized sector के हैं, वहाँ कोई problem नहीं है, problem है gig workers और platform workers इसलिए उनकी insurance और उनकी social security को बढ़ाना चाहती है, नमबर दो, to secure the retirement plans of millions of employees, जो लोग retirement के बाद problem आती है employees को, old age में उसको भी वह secure करना चाहती है, इसलिए retirels पर ज़्यादा government ने focus किया है, अब जब कोई नया employee join करता है, या नौकरी बदल करके दूसरी जगे join करता है, तो अब उसे तीन चीजों पर focus करने की बहुत आवश्यकता है, नमबर वन, CTC के components क्या क्या है, उस company का pay structure कि स्टरीके का है, उसमें कौन सा part कहा आता है, वह उसको समझना, जानना अत्यान तावश्यक है, नमबर दो, company की leave and catchment policy क्या है, और उसका impact मेरी salary पर या मेरी मजदूरी पर क्या परने वाला है, नमबर तीन है, जो latest भारत सरकार के income tax rules है, वो वरतमान में क्या-क्या और कैसे और कितने percent तक applicable है, वह तीनों समझना अब आवश्यक हो गया है, इससे हमें क्या takeaways मिलते हैं, नमबर वन, कि अब आपकी salary, जो take home salary अब है, कम हो सकती है, और जिनकी higher income है, उनकी अवश्यक होगी, लेकिन जिनकी lower income employees है, उनकी salary में ज्यादा अंतर नहीं आएगा, ठिक हैं? नमबर दो है, the allowances offered to the employee cannot be lesser than 50% of the gross salary. तो अब जो होंगे, वो केवल 50% तक होंगे, उससे ज़्यादा आप allowances नहीं दे सकते, basic or dearness आपकी, अप 50% तक होगी, जिससे आपके other benefits खत्म हो जाएंगे, और income tax की range में, आप आजाएंगे. नमबर तीन है, after the new grad, gratitude and monthly provident fund complete, deemed to alter, ये दोनों आप बढ़ जाएंगे, तो इनको बदलना आवश्यक है. नमबर चार है, चितने भी organized sector की कंपनियां हैं, उन सब को अपने pay policies को और HR policies को या तो redesign करने की ज़रूरत है, या rewrite करने की ज़रूरत है, after implementation of waste code 2090. अभी एक बात और ध्यान देने की है, जो ये जब चारों labor courts लागू होंगे, तो जो organized sector के employees हैं, उन पर इतना प्रभाव नहीं पड़ेगा, सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है gig workers और platform पर, और वो भी उन पर जो किसी भी employer के role पर नहीं है, तो यह हमें जानने की बहुत आवश्यकता है, और इनको जानकर हम अपने, अब मंतली प्लैन को ठीक से समझाएं, और ठीक से अपने बजट को बनाएं, आपका मेरा वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद,